हेलो एंड welcome friend, स्वागत है आप सभी साथियों का आपके अपने YouTube channel HT smart study में। दोस्तों जो इस वीडियो में हम लेके आए आपके लिए जो एच टेट आपका पीआरटी एग्जाम हुआ है आपका जो 3 जनवरी को, ठीक है, उसके आंसर की इस वीडियो में आपके साथ शेयर करेंगे। तो बने रहिए इस वीडियो के साथ दोस्तों। अगर चैनल पर नए आए हैं तो सब्सक्राइब करके जुड़ जाइए ताकि आने वाली नई वीडियो की नोटिफिकेशन मिल जाए आपको सबसे पहले। आपकी कोई भी गवर्नमेंट जॉब से रिलेटेड न्यूज हो वो आपकी मिस न हो, ठीक है। तो चलिए दोस्तों वीडियो करते हैं शुरू। चलिए दोस्तों शुरू करते हैं। और देखिए यहाँ पर जो हम सबसे पहले भाषा का शुरू करेंगे और यहाँ पे देखिए आप देख सकते हैं ये जो क्वेश्चन पेपर है वो है आपका सेट ए का, ठीक है। तो सेट ए में उसके बाद देखिए आप कि यहाँ पर सेट ए में जो आपका जो क्वेश्चन इकतीस का वो शुरू हो रहा है आपका, जो पहला क्वेश्चन जो इकतीस का क्वेश्चन दिया किस वाक्य से जो संबंध सूचक अव्यय का प्रयोग हुआ है। तो इसी तरह से अगर आपका अलग अलग सेट के हिसाब से ये आगे पीछे हो सकते हो तो आप अपना मिलान कर लीजिए कि जो आपका ये क्वेश्चन कहाँ पे दिया हुआ है, तो इस तरह से, ठीक है। तो चलिए दोस्तों ज़्यादा समय नहीं लेते हुए शुरू करते हैं। सबसे पहले तो देखिए किस वाक्य में संबंध सूचक अव्यय का प्रयोग हुआ है। देखिए दोस्तों इस वीडियो में ज़्यादा समय नहीं लेते हुए हम जो है आंसर आंसर आपको इस वीडियो में बताएंगे, ठीक है। तो जो इकतीस का आंसर होगा वो होगा ऑप्शन दो बिल्कुल राइट, और आप अपना मिलान करते रहें। अनीता राधा से मधुर गाती है, ठीक है। उसके बाद बत्तीस का देखिए अक अक प्रत्ययुक्त पद नहीं है, तो अक प्रत्ययुक्त जो पद नहीं है तो इसका जो राइट आंसर होगा बत्तीस का वो होगा ऑप्शन फोर यानी कि लद्दाख, ठीक है। क्या होगा ये ये हो जाएगा आपका लद्दाख, ऑप्शन चार इसका राइट आंसर है। उसके बाद तैंतीस का देखिए जो है किस विकल्प में नित्य पुल्लिंग संज्ञा है, तो जो किस विकल्प में नित्य पुल्लिंग संज्ञा है तो तैंतीस का ऑप्शन ए बिल्कुल राइट आंसर है, ये आ जाएगा आपका खरगोश। क्या आ जाएगा ये, खरगोश आ जाएगा। उसके बाद नेक्स्ट देखिए चौंतीस का जी, देखिए समास विग्रह की दृष्टि से अनुचित विकल्प चुनिए। समास विग्रह की दृष्टि से अनुचित विकल्प चुनना आपको यहाँ पे, तो चौंतीस का जो है तीन है वो बिल्कुल राइट आंसर है आपका। जो इंद्रिय जय, तो ये हो जाएगा आपका इंद्रियों के लिए जय, ठीक है, इंद्रिय जय, तो क्या हो जाएगा इंद्रियों के लिए जय। उसके बाद पैंतीस का देखिए आप जी, गलत समास विग्रह चुनिए, तो गलत समास विग्रह चुनना आपको यहाँ पे पैंतीस में, तो पैंतीस का यहाँ पर देखिए दूर के लिए दर्शन, तो क्या हो जाएगा ये दूरदर्शन, तो किसके लिए ये दूर के लिए दर्शन, तो क्या होगा दूरदर्शन, दूर के लिए आगत, तो ये अलग हो गया। तो इसमें ये देखिए आपका ऑप्शन ए बिल्कुल राइट आंसर है, दूर के लिए दर्शन दूरदर्शन, ऑप्शन ए बिल्कुल राइट है इसका। उसके बाद नेक्स्ट देखिए क्वेश्चन नंबर छत्तीस का, नाम धातु क्रिया नहीं है, नाम धातु देखिए लतियाना, लती प्लस याना, तो क्या हो गया नाम धातु। तो इस तरह से देखिए सजाना, झूठ लाना, गल गली याना, तो इन सबसे जो है अलग हो गया सजाना। तो क्या आ जाएगा इसका जो नाम धातु क्रिया नहीं, तो कौन सी नहीं है ये, ये हो गया आपकी सजाना। ऑप्शन दो इसका बिल्कुल राइट आंसर हो जाएगा, सजाना जो है ये क्रिया नहीं है, नाम धातु क्रिया नहीं है। इसके बाद सैंतीस का देखिए जी, वर्णोच्चारण की दृष्टि से बेमेल चुनिए। वर्णोच्चारण की दृष्टि से बेमेल चुनना आपको यहाँ पे, तो सैंतीस में देखिए ऑप्शन आपका जो तीन है वो बिल्कुल राइट आंसर है, द और इसमें आ जाएगा आपका ध बराबर है क्या होगा ये ताल्लु में, ठीक है। तो इसका जो ऑप्शन तीन बिल्कुल राइट आंसर है। उसके बाद आप अड़तीस का देखिए, अड़तीस का जी, किस विकल्प में अनु उपसर्ग का प्रयोग नहीं हुआ है? अनु कौन से में नहीं हुआ है? अनुस्वर, अनुसंग, अनुदार, अनुशास्ति। तो यहाँ पे देखिए अड़तीस का जो राइट आंसर होगा वो होगा ऑप्शन नंबर तीन, इसका बिल्कुल राइट आंसर है अनुदार। ऑप्शन तीन इसका बिल्कुल राइट है अनुदार में, ठीक है। चलिए उसके बाद नेक्स्ट देखिए थर्टी नाइन, देखिए वार्तनिक दृष्टि से अशुद्ध शब्द चुनिए। वार्तनिक दृष्टि से जो अशुद्ध शब्द चुनना है आपको यहाँ पे उनतालीस में देखिए, तो यहाँ पर जो है अजमाइश इसका राइट आंसर हो जाएगा, अजमाइश क्या हो जाएगा इसका अजमाइश, ऑप्शन दो बिल्कुल राइट आंसर है इसका अजमाइश, ठीक है। क्या हो जाएगा इसका अजमाइश, ठीक है। उसके बाद नेक्स्ट देखिए चालीस का, अनिश्चयवाचक सर्वनाम वाला वाक्य चुनिए। तो यहाँ पर देखिए इसमें मैं कुछ पुस्तकें लाया हूँ, इन्हें तुम रख लो, ठीक है। उसके बाद है दाल में कुछ काला है, केवल वही तुम्हारी प्रशंसा कर सकता, वह चाहता है कि तुम सदैव आगे बढ़ो। हाँ जी, इसका ऑप्शन दो जो है बिल्कुल राइट आंसर है, दाल में कुछ काला है, ऑप्शन दो जो है इसका राइट आंसर हो जाएगा। हाँ जी, ठीक है, ऑप्शन दो इसका बिल्कुल राइट है। नेक्स्ट देखिए उसके बाद इकतालीस का देखिए, सुउपसर्ग रहित पद चुनिए। सुउपसर्ग रहित पद चुनना आपको यहाँ पे, तो देखिए ऑप्शन ए में यहाँ पे सुपुष्टि स्वस्थ, यहाँ पर आपका दो जो है वो बिल्कुल राइट आंसर रहेगा स्वस्थ, ठीक है। सुपसर्ग रहित पद यहाँ पे हो जाएगा आपका स्वस्थ, ठीक है।
तो उसके बाद आपका आता है बयालीस का, देखिए आप किस शब्द में व्यंजन संधि का प्रयोग हुआ है? तो व्यंजन संधि का जो प्रयोग हुआ है, किस शब्द में व्यंजन संधि का प्रयोग हुआ है? वाशिक, वागीश्वर, धातुष्मा, अधमर्ण, पूर्णोपमा। तो यहाँ पर देखिए बयालीस में ऑप्शन जो है यहाँ पर हम जाएंगे ऑप्शन एक के साथ, ठीक है। ऑप्शन एक यहाँ पे आपका बिल्कुल राइट आंसर होगा, वागीश्वर। क्या हो जाएगा? वागीश्वर, ठीक है, वागीश्वर। इसके बाद नेक्स्ट देखिए आप क्वेश्चन नंबर तैंतालीस, ठीक है, संधि विच्छेद की दृष्टि से असंगत चुनिए। संधि विच्छेद की दृष्टि से जो आपको असंगत चुनना है यहाँ पर तैंतालीस में, तो यहाँ पर हो जाएगा इसका जो राइट आंसर है वो देखिए फणी प्लस इंद्र फणिचंद्र, सुधि प्लस इंद्र सुधिचंद्र, अभि प्लस इष्ट अभिष्ट, रजनी प्लस ईश रजनीश। तो यहाँ पर देखिए दोस्तों जो तैंतालीस का राइट हो जाएगा वो ऑप्शन ये बिल्कुल यहाँ पे इसका राइट आंसर फणी प्लस इंद्र फणी इंद्र, ठीक है। तो ऑप्शन ए के साथ जाएंगे, ऑप्शन ए बिल्कुल राइट है यहाँ पे। इसके बाद नेक्स्ट देखिए चवालीस का, टहलना स्वास्थ्य के लिए जो है लाभकारी है, वाक्य में प्रयुक्त क्रिया है। तो जो वाक्य में प्रयुक्त क्रिया है वो कौन सी है यहाँ पे देखेंगे, हाँ जी ओके। तो यहाँ पर देखिए प्रेरणार्थक क्रिया, संयुक्त क्रिया, रंजक क्रिया, क्रियार्थक संज्ञा। तो जो चवालीस का राइट आंसर है वो हो जाएगा ऑप्शन चार बिल्कुल राइट आंसर यहाँ पे क्रियार्थक संज्ञा, ठीक है। उसके बाद नेक्स्ट हमारा क्वेश्चन नंबर पैंतालीस का, यहाँ पर देखिए प्रत्यय की दृष्टि से असंगत विकल्प चुनिए। असंगत तो हथ प्लस ओड़ी हथौड़ी, अणु प्लस इक आणविक। तो असंगत चुनना आपको यहाँ पे सांप प्लस ओला संपोला, भांग प्लस एडी, ये भी नहीं होगा। तो यहाँ पर जो इसका राइट आंसर होगा पैंतालीस का वो हम जाएंगे ऑप्शन एक के साथ, ठीक है। और हथ प्लस ओड़ी हथौड़ी, ठीक है। तो ऑप्शन ए भी यहाँ पर इसका बिल्कुल राइट आंसर है दोस्तों। क्यों पी क्यू आर एस और टी में टी आर और एस से छोटा है, क्यू टी जितना लंबा नहीं है लेकिन एक व्यक्ति से लंबा है, आर एक व्यक्ति से छोटा है, इनमें से कौन सबसे लंबा है? तो यहाँ पर देखिए दोस्तों हमने इन क्वेश्चन को सोल्व कर लिया था, लेकिन अब इनके आपको आंसर आंसर हम इस वीडियो में बताएंगे, क्योंकि देखिए अगर इनको सॉल्यूशन करवाएंगे तो ये वीडियो बहुत ही लंबी हो जाएगी। तो आप अपने एक बार क्वेश्चन मिला लीजिए आंसर की के साथ। तो जो इकसठ का जो आंसर होगा वो तीन बिल्कुल इसका राइट आंसर है, तो ये होगा यहाँ पर एस। उसके बाद नेक्स्ट देखिए आप बासठ का देखिए, तीन संख्याएं दो अनुपात तीन अनुपात चार के अनुपात में, दो तीन चार के अनुपात में है, उनके घनों का योग दे दिया यहाँ पर तैंतीस हजार नौ सौ सत्तावन। तो संख्याएं हैं, तो ये संख्याएं कौन सी हैं? इस क्वेश्चन को सोल्व करने के बाद इसका आंसर होगा ऑप्शन ए बिल्कुल राइट है। ये संख्याएं होंगी चौदह, इक्कीस और अट्ठाईस। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए तिरसठ का, जी। देखिए ए एक्स का पिता है, बी वाई की माता है, एक्स और जेड की बहन वाई है। निम्न में से कौन सा कथन आवश्यक रूप से सत्य नहीं है? तो कौन सा सत्य नहीं, जो तिरसठ का राइट आंसर हो जाएगा यहाँ पे वाई ए का पुत्र है, ठीक है। तो ऑप्शन चार इसका राइट आंसर हो जाएगा, ऑप्शन फोर के साथ जाएंगे। उसके बाद नेक्स्ट देखिए आप चौसठ का देखिए, एक व्यक्ति पूर्व की ओर एक किलोमीटर चलता, फिर वह दक्षिण की ओर में मुड़कर पाँच किलोमीटर चलता है, फिर वह पूर्व दिशा में मुड़कर दो किलोमीटर चलता है, उसके बाद वह उत्तर दिशा में मुड़कर नौ किलोमीटर चलता है। अब वह प्रारंभिक बिंदु से कितनी दूर खड़ा है? तो जो चौसठ का राइट आंसर हो जाएगा वो हो जाएगा ऑप्शन दो, तो वह प्रारंभिक बिंदु से अभी पाँच किलोमीटर की दूरी पर है, तो ऑप्शन दो इसका राइट आंसर हो जाएगा। उसके बाद नेक्स्ट देखिए पैंसठ का आप, निम्न वर्ग श्रेणी में अलग पद ज्ञात कीजिए। तो अलग पद यहाँ पर आपको देखना, तो अलग पद होगा यहाँ पर जो है एन आर और वी, यानी कि ऑप्शन तीन के साथ जाएंगे आप, ऑप्शन तीन में आपका बिल्कुल राइट आंसर हो जाएगा। उसके बाद छियासठ का क्वेश्चन देखिए, बारह पुरुष एक कार्य को पूर्ण करने में अठारह दिन लेते हैं, जबकि बारह स्त्रियां उसी कार्य को तीन बटा चार भाग को जो है अठारह दिन में पूर्ण कर जो पूरा कर लेती हैं, ठीक है। उसी कार्य को दस पुरुष और आठ जो महिलाएं स्त्रियां सात सात कार्य करते हुए कितने दिनों में पूर्ण करेंगी? इस क्वेश्चन को जो सोल्व करने के बाद इसका जो आंसर होता है वो आएगा आपका ऑप्शन तीन बिल्कुल राइट है, तेरह सही एक बटा दो, तेरह सही एक बटा दो, ठीक है। उसके बाद नेक्स्ट देखिए सिक्सटी सेवन जी, देखिए एक गोले की त्रिज्या के दुगनी होने पर उसके आयतन में कितने प्रतिशत की वृद्धि होगी? एक गोले की जो त्रिज्या है जो उसको दोगुनी होने पर उसके जो आयतन होगा उसमें जो वृद्धि पूछी गई है, तो सिक्स सेवन जो सिक्सटी सेवन का जो ऑप्शन तो यहाँ पर हो जाएगी आपकी सात सौ प्रतिशत की वृद्धि हो जाएगी, ठीक है। ऑप्शन यहाँ पर इस चार के साथ जाएंगे, ऑप्शन चार इसका बिल्कुल राइट आंसर हो जाएगा, सड़सठ का ऑप्शन चार, ठीक है। उसके बाद सिक्सटी एट देखिए आप यहाँ पर अड़सठ का, एक व्यापारी एक वस्तु को चौबीस रुपये में बेचता है तथा वस्तु के मूल्य के बराबर प्रतिशत लाभ कमाता है, तो वह लागत मूल्य है, ठीक है। तो वस्तु का लागत मूल्य है कितना होगा, वस्तु का लागत मूल्य यहाँ पर, तो यहाँ पर इसका लागत मूल्य होगा बीस रुपये, ठीक है। ऑप्शन चार के साथ जाएंगे, ऑप्शन चार यहाँ पे इसका बिल्कुल राइट आंसर है। उसके बाद उनहत्तर देखिए, सिक्सटी नाइन, पंद्रह व्यक्तियों पंद्रह व्यक्तियों के एक समूह में सात हिंदी पढ़ते हैं, आठ अंग्रेजी पढ़ते हैं और तीन कोई भी भाषा नहीं पढ़ते हैं। कितने व्यक्ति हिंदी और अंग्रेजी भाषा दोनों पढ़ते हैं दोस्तों, ठीक है। तो ये हमारा यहाँ पर रीजनिंग का क्वेश्चन है, ठीक है। तो यहाँ पर इसका जो आंसर होगा वो होगा ऑप्शन दो के साथ जाएंगे, इसका राइट आंसर है तीन, आंसर तीन हो जाएगा, ठीक है। और ऑप्शन ही है आपका दो, ठीक है। उसके बाद देखिए सत्तर का, देखिए सिक्सटी का, जी। यदि P तथा Q परिमेय संख्याएं तथा तीन plus under root five upon three minus under root five बराबर है P plus Q under root five, तो P तथा Q के मान है। तो यहाँ पर इस क्वेश्चन को सोल्व करने के बाद जो इसका आंसर होगा दोस्तों वो होगा ऑप्शन तीन, ठीक है, ऑप्शन तीन के साथ जाएंगे हम यहाँ पर, ठीक है। उसके बाद नेक्स्ट क्वेश्चन है, यदि एक निश्चित राशि का तीन प्रतिशत ब्याज दर से जो दो वर्षों का चक्रवृद्धि ब्याज एक सौ एक पॉइंट पाँच जीरो हो तो उस राशि जो उसी राशि का समान समय के लिए सरल ब्याज कितना होगा। तो इकहत्तर का यहाँ पर देखिए ऑप्शन दो बिल्कुल राइट आंसर हो जाएगा, यहाँ पर ऑप्शन दो के साथ जाएंगे सौ, ठीक है, कितना हो जाएगा ये रेट सौ। उसके बाद नेक्स्ट देखिए बहत्तर का, जी लगा दीजिए बहत्तर। निम्न वर्ग श्रेणी में लुप्त पद ज्ञात करना है हमको, लुप्त पद देखना है यहाँ पर। तो यहाँ पर देखिए जो इसका राइट आंसर हो जाएगा वो हो जाएगा ऑप्शन तीन के साथ जाएंगे एम एन ओ और पी, ठीक है। इसके बाद नेक्स्ट देखिए आप, तो देखिए ये जो आपका क्वेश्चन है तिहत्तर का, ये तो आपका बिल्कुल सिंपल होगा, ठीक है, क्योंकि जो चतुर्भुज के चारों कोणों का योग हो जाता है यहाँ पर तीन सौ साठ, और देखिए यहाँ पर एक सौ आठ एक कोण हो गया एक सौ आठ, और जो बाकी बच गए वो कितने के हो गए चौरासी, चौरासी डिग्री के। तो चौरासी को हम तीन से करेंगे तो ये हो जाएगा आपका तीन सौ बा-, दो, सॉरी, दो सौ बावन, दो सौ बावन और एक सौ आठ हो जाएंगे यहाँ पर तीन सौ साठ। तो ऑप्शन जो तीन होगा यहाँ पर बिल्कुल राइट आंसर हो जाएगा। इसके बाद नेक्स्ट देखिए चौहत्तर का, चौहत्तर देखिए अमित प्रकाश के पश्चिम में है और सुमित के उत्तर में है, तरुण सुमित के पूर्व की ओर है, तरुण अमित के संदर्भ में से जो है किस दिशा में है। तो चौहत्तर का यहाँ पे राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन तीन, ठीक है, ऑप्शन तीन बिल्कुल राइट हो जाएगा, यानी कि दक्षिण पूर्व। उसके बाद नेक्स्ट देखिए, नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए आप पिचहत्तर का, यदि ड्राइवर बारह, तो इसी तरह से देखिए क्वेश्चन दिया हुआ है आपका बीस, एक्सीडेंट सोलह तो कार, तो इसी तरह से पूछा गया है, ठीक है। ये आपका रीजनिंग का क्वेश्चन है पिचहत्तर का। तो इस क्वेश्चन का जो आंसर होगा वो होगा आपका कार में आएंगे यहाँ पर छः, तो यहाँ पर किस तरह हो जाएगा, यहाँ पर फिल करना आपको छः। उसके बाद छिहत्तर का देखिए निम्न श्रेणी में गलत संख्या ज्ञात करनी है आपको, तो गलत कौन सी होगी, तो छिहत्तर में होगी आपकी यहाँ पर जो एक, ठीक है, ऑप्शन पाँच, ठीक है। तो यहाँ पर कितना कौन सी गलत है, यहाँ पर पाँच गलत है, तो ऑप्शन ए आपका बिल्कुल राइट आंसर है। उसके बाद नेक्स्ट देखिए सतहत्तर का, सतहत्तर का जो क्वेश्चन इसको सोल्व करने के बाद जो इसका राइट आंसर होगा सतहत्तर का वो होगा ऑप्शन ए, यानी कि सात बाई बारह, सात बटा सोलह, sorry option A right answer हो जाएगा सात बटा सोलह। उसके बाद नेक्स्ट देखिए अठहत्तर का, अस्सी किलोमीटर यात्रा में एक रेलगाड़ी प्रथम साठ किलोमीटर चालीस किलोमीटर प्रति घंटा तथा शेष दूरी बीस किलोमीटर प्रति घंटा की गति से तय चलती है। संपूर्ण यात्रा की औसत चाल बतानी है आपको अठहत्तर में, ठीक है। तो अठहत्तर का यहाँ पर तीन बिल्कुल राइट आंसर हो जाएगा, बत्तीस किलोमीटर प्रति घंटा। उसके बाद उन्यासी देखिए, तीस मीटर लंबे तरण ताल के एक सिरे पर पानी की गहराई जीरो पॉइंट आठ जीरो मीटर तथा दूसरे सिरे पर दो पॉइंट चार मीटर है। तरणताल की लंबाई के अनुदिश ऊर्ध्वाधर काट परिच्छेद का क्षेत्रफल बताना है आपको। तो जो उन्यासी का जो राइट आंसर होगा वो होगा ऑप्शन ए बिल्कुल राइट है, अड़तालीस वर्ग मीटर, ठीक है। उसके बाद नेक्स्ट देखिए अस्सी का, एक पंक्ति में अनिल बाएं छोर से सोलहवें स्थान पर खड़ा है, विकास दाएं छोर से अठारहवें स्थान पर है, गोपाल अनिल से दाईं ओर ग्यारहवें स्थान पर है और विकास से दाईं छोर की ओर तीसरे स्थान पर है। इस पंक्ति में कितने व्यक्ति खड़े हैं? तो जो यहाँ पर टोटल व्यक्तियों की संख्या होगी वो होगी इकतालीस, ठीक है। ऑप्शन ए के साथ जाएंगे, ऑप्शन ए बिल्कुल इसका राइट आंसर है। उसके बाद इक्यासी का देखिए, निम्नलिखित में से हाफेड के बारे में कौन सा सही है? तो कौन सा सही है हाफेड के बारे में? तो इक्यासी का राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन चार, यानी कि जो एक दो और तीन तीनों यहाँ पर सही हैं। यदि कृषि उत्पादों का संग्रह करता है, यदि कृषि उत्पादों का जो है विपणन करता है, यदि कृषि आदानों की पूर्ति करता है, तो यहाँ पर चार के साथ जाएंगे, ठीक है। उसके बाद बयासी का देखिए, हरियाणा में कहाँ नगर वन विकसित किया जा रहा है? तो हरियाणा में कहाँ पर जो नगर वन विकसित किया जा रहा है? तो ये किया जा रहा है आपका सोहना में, ठीक है। उसके बाद नेक्स्ट देखिए तिरासी का जी, देखिए एयर शटल सेवा की शुरुआत हरियाणा के किस शहर में की गई है? तो किस शहर में की गई है? ये की गई है आपकी हिसार में। ऑप्शन ए इसका राइट आंसर है तिरासी का। चौरासी में देखिए आप, हरियाणा साहित्य अकादमी के अध्यक्ष हैं। तो जो हरियाणा साहित्य अकादमी के अध्यक्ष कौन है? यह है श्री मनोहर लाल खट्टर जी, ठीक है, हमारे सीएम, ठीक है। उसके बाद नेक्स्ट देखिए जो पिचासी का है, हाँ जी ओके, मिंटी अग्रवाल के बारे में निम्नलिखित कथनों पर विचार करना है, ठीक है। तो जो पिचासी का राइट आंसर होगा वो हो जाएगा यहाँ पर फोर, यानी कि ए और ब इनमें से जो है दोनों सही हो जाएंगे ये, ठीक है। हरियाणा के मूल निवासी मिंटू अग्रवाल भारतीय वायुसेना में जो है स्क्वाड्रन लीडर हैं। वह शुद्ध जो इसका ब है वहाँ में वह शुद्ध सेवा मेडल प्राप्त करने वाली पहली महिला है, ठीक है, मिंटी अग्रवाल। तो यहाँ पर ए और ब दोनों सही हैं। जो मिंटी अग्रवाल वो हरियाणा की मूल निवासी मिंटी अग्रवाल भारतीय वायुसेना में जो है स्क्वाड्रन लीडर है, ठीक है। उसके बाद नेक्स्ट देखिए छियासी का, प्राचीन भवानी अम्बा माता मंदिर अवस्थित है, तो कहाँ है ये अवस्थित? छियासी का जी ऑप्शन दो बिल्कुल राइट आंसर हो जाएगा, ये है अम्बाड़ा में। उसके बाद देखिए जनवरी 2020 में अधोलिखित में से कौन से नगर पालिका को नगर परिषद के स्तर पर क्रमोन्नत किया है? किसको किया है ये? सतासी का तो राइट आंसर हो जाएगा यहाँ पर झज्जर को, ठीक है। उसके बाद नेक्स्ट देखिए अट्ठासी का, अठारह सत्तावन के विद्रोह के समय झज्जर का नवाब कौन था? तो ये था अब्दुल रहमान खान, ठीक है, अब्दुल रहमान खान, ऑप्शन ए बिल्कुल राइट आंसर है इसका। उसके बाद नवासी का देखिए, अशोक के टोपरा अभिलेख का मूल प्राप्ति स्थान अवस्थित है, तो ये 89 का हो जाएगा ऑप्शन ये बिल्कुल राइट हो जाएगा, ये अम्बाला जिले में। अशोक के जो टोपरा अभिलेख का मूल प्राप्ति स्थान है अम्बाला जिले में। उसके बाद नेक्स्ट है नब्बे का देखिए, महेंद्रगढ़ जिले से बहने वाली नदियों को पहचानिए। तो जो महेंद्रगढ़ जिले से बहने वाली नदी है उनको देखिए पर अम्बुमती, दोहन, कशावटी और इंदौरी। तो जो नब्बे का राइट आंसर है वो हो जाएगा आपका ऑप्शन दो, ठीक है, यानी कि दो और तीन, ठीक है, दोहन और कशावटी। दोस्तों आशा करता हूँ वीडियो आपको पसंद आएगी और सभी क्वेश्चन आपने मैच कर लिए हैं दोस्तों। तो कमेंट आप करके आप हमें ज़रूर बताएं कि आपके कितने सही बन रहे हैं। कोई भी क्वेश्चन में आपको डाउट है तो हमें कमेंट करें दोस्तों। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में अच्छी खबर के साथ, तब तक के लिए जय हिंद, वंदे मातरम।